कृषि दर्शन कार्यक्रम देखने वाले सभी किसान और बागवान साथियों को मेरा नमस्कार। कृषक मित्रों, कार्यक्रम में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। आज के कार्यक्रम में हम आपको जानकारी देंगे बटन Mushroom के लिए खुम्ब खाद को तैयार करने की विधियों के बारे में और इस विषय पर जानकारी देंगे औद्यानिकी एवं वानिकी विश्वविद्यालय नौणी में वरिष्ठ वैज्ञानिक Mushroom के पद पर कार्यरत डॉक्टर धर्मेश गुप्ता कि हमारे Mushroom उत्पादक किस प्रकार से स्वयं अपने घर पर खुम्ब को, खुम्ब खाद को बना सकते हैं और खुम्ब खाद को बनाने के लिए कहाँ से वो प्रशिक्षण ले सकते हैं और बनी बनाई खाद वो कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। आइए सबसे पहले जानकारी लेते हैं कि Mushroom खाद को बनाने की सही विधि क्या है डॉक्टर धर्मेश गुप्ता से। डॉक्टर धर्मेश गुप्ता, कार्यक्रम में आपका स्वागत है, अभिनंदन है।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, जैसा आपको विदित है, हमारा आज का विषय है कि खुम्ब खाद तैयार करने की विधियाँ।
जी।
तो सबसे पहले हमारे किसान बागवानों को आप ये बताएँ कि खुम्ब खाद बनाने के लिए कौन-कौन सी विधियाँ वर्तमान में प्रचलन में हैं जिससे हमारे जो Mushroom उत्पादक हैं वो अपने इस्तेमाल में ला सकते हैं।
खुम्ब खाद बनाने की हमारी वैसे तो दो विधियाँ हैं, वो ज़्यादातर प्रचलन में हैं। दो विधियाँ मुख्य रूप से हैं हमारी, एक लंबी विधि है और दूसरी है छोटी विधि। जो लंबी विधि है इसमें जो है हमारे खाद बनाने में बहुत समय लगता है, तो इसमें हमारे खाद बनाने में लगभग अट्ठाईस से तीस दिन लग जाते हैं। और जो हमारी लघु विधि है या छोटी विधि जिसको हम कहते हैं, इसमें हमारे खाद बनाने में लगभग अठारह से बीस दिन का वक्त लगता है। और इन दोनों विधियों में ये फ़र्क भी है कि जो लंबी विधि से जब हम खाद बनाते हैं इसमें हमारे को खास उपकरणों की आवश्यकता नहीं पड़ती है, लेकिन जब हम छोटी विधि से खाद बनाते हैं तो इसमें हमारे को कुछ उपकरणों की भी आवश्यकता पड़ती है। और जब हम लंबी विधि से खाद बनाते हैं तो इसमें जो है हमारी जो पैदावार है, Mushroom की पैदावार है, वो थोड़ी कम आती है, लेकिन जब हम छोटी विधि से खाद बनाते हैं तो इसमें हमारी पैदावार भी है अच्छी आती है, ज़्यादा आती है। और जो कंपोस्ट की मात्रा है, खाद की मात्रा है, लंबी विधि में कम बनती है और छोटी विधि में कंपोस्ट की मात्रा हमारी थोड़ी ज़्यादा बनती है। इसके अलावा जो लंबी विधि से जब भी हम खाद बनाते हैं इसमें बीमारियों और कीड़े मकोड़ों का जो आक्रमण है थोड़ा ज़्यादा रहता है, लेकिन छोटी विधि में हमारी बीमारियों और कीड़े मकोड़ों का आक्रमण भी कम रहता है। तो यही इन दोनों विधि में फ़र्क है, लेकिन ज़्यादा ज़्यादातर जो है हमारे यहाँ छोटी विधि ज़्यादा प्रचलन में है।
लेकिन हमारे जो Mushroom उत्पादक हैं वो आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि अगर वो गुणवत्ता युक्त खुम्ब खाद बनाना चाहें तो इसके लिए कौन-कौन सी सामग्री की उनको आवश्यकता पड़ेगी और विस्तार से ये लघु विधि और थोड़ी बड़ी विधि की आप हमें हमारे जो Mushroom उत्पादकों को ये भी जानकारी दीजिए कि अगर वो खुद घर पर बनाना चाहे तो किस प्रकार की विधि का वो इस्तेमाल करें।
क्योंकि लघु विधि है जो ज़्यादा प्रचलन में है तो मैं ज़्यादातर लघु विधि की सामग्री के बारे में बात करूँगा। लघु विधि में हमारे मुख्य रूप से पांच चीज़ें डाली जाती हैं। सबसे पहले आता है गेहूं का भूसा। तो गेहूं का भूसा हम जैसे एक हज़ार किलो लेते हैं तो इसमें पाँच सौ किलो हम मुर्गे की खाद होती है, जो मुर्गे की बीट होती है, जो उसकी खाद होती है, पाँच सौ किलो हम उसको डालेंगे। साढ़े चौदह किलो हम इसमें यूरिया डालते हैं, तीस किलो हम इसमें जिप्सम डालते हैं और बीस से बाईस किलो हम इसमें बिनौला डालते हैं। तो इन हम इन पाँचों चीज़ों को लेते हैं और इससे ही हम इसका खाद बनाने का कार्यक्रम स्टार्ट करते हैं। तो जब हम खाद बनाते हैं, हम सबसे पहले क्या करते हैं, जहाँ पे जहाँ पक्का फर्श होता है, जिसको हम कंपोस्ट यार्ड बोलते हैं, वहाँ पर हम अपनी पूरी सामग्री को तोल के एक बड़ा सा ढेर लगा लेते हैं। सबसे पहले गेहूँ का भूसा रखते हैं, उसको हम दो तीन चार दिन तक हम उसको क्या करते हैं, गीला करते रहते हैं। फिर हम उसके ऊपर जो है चिकन मैन्योर जो मुर्गी की खाद होती है उसको भी डाल देते हैं और उसको भी गीला करते रहते हैं। तो स्टार्टिंग में हम तीन चार दिन तक इसको गीला करने का काम करते हैं। फिर आता है हमारा जीरो दिन। तो जीरो दिन वो दिन होता है जिस दिन हम एक ख़ास साइज़ का ढेर लगाते हैं। तो हम जीरो दिन वाले दिन हम इसमें चार से पाँच फुट ऊंचा और चार से पाँच फुट चौड़ा ढेर बनाते हैं और ढेर बनाने के लिए हम तीन लोहे के बोर्ड या लकड़ी के बोर्ड होते हैं उनका प्रयोग करते हैं। तो हम क्या करते हैं कि तीन बोर्ड को अलग कमरे की तरह जो है तीन साइड से रख देते हैं और उसको मतलब एक साइड उसका खुला रहता है और तीन साइड से हम उसको बोर्ड को लगा लेते हैं। फिर हम जो भी हमारी सामग्री होती है उस जीरो दिन वाले दिन क्या होता है, हम इसमें यूरिया भी मिला लेते हैं और बिनौले भी मिला देते हैं। तो हम चारों चीज़ों को फिर हम इसमें जो हमारे जो बोर्ड्स हैं उसमें भरना शुरू कर देते हैं। जब हम इसमें भरते हैं सामग्री को तो हम साइड से उसको हल्का हल्का प्रेस भी करते हैं, दबाते हैं, चाहे लकड़ी की सहायता से या अपने हाथों से हम खाद को थोड़ा थोड़ा दबाते भी हैं। और जब ये ढेर ऊपर तक भर जाए तो फिर हम साइड के बोर्ड को आगे ले जाते हैं, लंबाई की तरफ ले जाते हैं और फिर हम उसको दोबारा भरते हैं। तो इस तरह क्या होता है कि हमें एक लंबा ढेर मिल जाता है। तो जब फिर जब हमारे को पूरा लंबा ढेर जब हमारे को मिल जाता है, फिर हम क्या करते हैं, उस ढेर को ऐसे रहने देते हैं दो दिन दो दिन तक। तो फिर दो दिन के बाद हम इसमें पहली पलटाई देते हैं। तो फिर टोटल हम जो है इसमें चार पलटाइयाँ देते हैं छोटी विधि में। तो पहली पलटाई दो दिन के बाद, फिर चार दिन के बाद, फिर छः दिन के बाद और फिर आठ दिन के बाद। तो हम चार पलटाइयाँ देते हैं और तीसरी पलटाई में जो है हम इसमें जिप्सम भी मिलाते हैं। तो फिर जब हमारी चारों पलटाइयाँ ख़त्म हो जाती है तो हमारी जो है पहली अवस्था ख़त्म हो जाती है। फिर हम खाद को दूसरी अवस्था में ले जाते हैं, मतलब जो हमारे पाश्चुरीकरण कक्ष होते हैं, कमरों में हम इनको ले जाते हैं। कमरों में हम इनको तीन चौथाई भर देते हैं, खाद को जो है तीन चौथाई उस कमरे में भर देते हैं पाश्चुरीकरण कक्ष में। और फिर हम इसका कमरे को बिल्कुल हवा से बिल्कुल मतलब बिल्कुल उसको बंद कर देंगे और कमरे के चारों तरफ से दरवाज़ों को भी थोड़ा सील कर देते हैं ताकि इसमें बाहर से हवा कहीं से घुस ना पाए। फिर क्या होता है, दो तीन दिन के अंदर ही इसका तापमान काफ़ी बढ़ना स्टार्ट हो जाता है और फिर क्या होता है, इसका तापमान जो है हम अट्ठावन से उनसठ डिग्री सेंटीग्रेड तक ले जाते हैं। तो वैसे तो इसका तापमान खुद ही बढ़ जाता है, अगर तापमान खुद ना बढ़े तो हम क्या करते हैं कि बॉयलर बॉयलर का यूज़ करते हैं इसमें। तो बॉयलर से क्या होता है कि भाप पैदा होती है और भाप को जो है हम इस कमरे में डालते हैं। तो इससे क्या होता है, खाद का तापमान बढ़ेगा और उनसठ डिग्री सेंटीग्रेड तक वो आ, कुछ दिनों में पहुँच जाएगा। फिर इस तापमान पे जो है हम खाद को है चार से छः घंटे तक रखते हैं। उसके बाद जो है खाद का तापमान हम नीचे ले जाते हैं, अड़तालीस से पचास डिग्री सेंटीग्रेड ले जाते हैं और उसी तापमान पे हम खाद खाद को चार से पाँच दिन तक रखते हैं। उसको हम कंडीशनिंग फेज़ कहते हैं।
फिर उसके बाद क्या होता है होता है कि हम इसमें अमोनिया गैस बनती है तो हमारा काम होता है इसे अमोनिया निकालना है। तो कमरों में हम डैम्पर की सहायता से फ्रेश हवा का इसमें आगमन करवाते हैं कमरे में और जो है अमोनिया गैस को कमरे से बाहर निकालते हैं। जब अमोनिया गैस बिल्कुल निकल जाए इसमें, तब हमें समझना चाहिए कि अब खाद हमारी बिजाई के लिए या स्पॉनिंग के लिए तैयार है। तो फिर हम खाद का तापमान और कम कर देते हैं और 25 से 28 डिग्री सेंटीग्रेड तक हम इसको ले आते हैं। फिर उसी अवस्था में जो है 25 से अट्ठाईस डिग्री सेंटीग्रेड जब इसका तापमान होता है, हम पाश्चुरीकरण कक्ष का दरवाज़ा, अंदर वाला दरवाज़ा खोल देते हैं और इसको स्पॉनिंग जो है, जो बिजाई जो है हम इसकी स्टार्ट कर देते हैं फिर।
लेकिन जब एक खाद बन के तैयार हो जाए तो कैसे पता चले कि एक गुणवत्ता युक्त खाद बनकर तैयार हो गई है? और फिर इसमें जो हमारे मशरूम उत्पादक है उसमें बीज, बीजारोपण की प्रक्रिया कैसे करेंगे वो, और एक गुणवत्ता युक्त खाद की क्या विशेषताएं होनी चाहिए, हमारे किसान बागवानों का आप ये भी जानकारी दीजिए।
देखिए, जब हमारी खाद तैयार हो जाती है तो हमारे को इसको बहुत से गुणों के लिए चेक करना पड़ता है, तो इसमें बहुत से गुण होने चाहिए। सबसे पहले आता है इसका रंग। तो ये जो खाद है हमारी गहरे भूरे रंग की होनी चाहिए। इसकी पीएच जो है सात दशमलव दो से लेके सात दशमलव पाँच के करीब होनी चाहिए। इसमें जो नमी है खाद में वो अठासठ से लेके सत्तर प्रतिशत के करीब होनी चाहिए। इसमें कोई बीमारी नहीं होनी चाहिए, किसी कीड़े मकोड़े, किसी की, किसी भी कीड़े मकोड़े या सूक्ष्म जो हमारे जीव होते हैं उनका अटैक नहीं होना चाहिए। इसके अलावा इसमें नाइट्रोजन लेवल है वो भी हमारा दो दशमलव तीन या दो दशमलव पाँच के करीब होना चाहिए, प्रतिशत के करीब होना चाहिए। तो जब हमारी खाद में ये सारे गुण मिलते हैं उसके बाद अगला कार्यक्रम आता है कि कैसे हमने इसमें बिजाई करनी है। तो जैसे ही हम अपना चैम्बर खोलते हैं पाश्चुरीकरण कक्ष, उसके बाद हम इसको स्पॉनिंग एरिया में ले जाते हैं। जहाँ भी हम बिजाई करते हैं खाद की, वहाँ पे जो हमारा जो कक्ष है वो पूरा फॉर्मलिन से ट्रीटेड होना चाहिए, वहाँ हमें फॉर्मलिन की स्प्रे की होनी चाहिए। तो हम वहाँ पे जो क्या है खाद को पूरी तरह फैला देते हैं स्पॉनिंग एरिया में और उसमें हम बिजाई करते हैं। तो बिजाई करने के लिए अलग अलग विधियाँ हैं, जैसे थ्रू मेथड है या लाइन स्पॉनिंग है या अलग अलग मेथड्स हैं। तो ज़्यादातर हम इसमें थ्रू मेथड फॉलो करते हैं। तो थ्रू मेथड में क्या करते हैं कि हम पूरी जो खाद है इसमें हम दशमलव सात पाँच या एक प्रतिशत के हिसाब से बीज मिलाते हैं। कहने का मतलब है अगर हमारी सौ किलो खाद है तो सौ किलो खाद में हम सात सौ पचास ग्राम से लेके एक किलो के हिसाब से स्पॉन या बीज मिलाते हैं। उसको हम पूरा इसमें मिक्स करते हैं और पॉलीथीन के थैलों में फिर भर देते हैं। और पॉलीथीन के थैलों में जो स्पॉन कंपोस्ट कंपोस्ट है हम आठ से लेके दस किलो तक भरते हैं। और भरने के बाद हम थैले का ऊपरी सिरा जो है बंद कर देते हैं और उसे हम थोड़े दस बारह के करीब इसमें छेद भी कर देते हैं ताकि इसमें जो है आपकी ताज़ी हवा बैग में आती रहे। फिर हम इन इन स्पॉन स्पॉन किए हुए बैगों को हम अपने जो क्रॉपिंग रूम्स है, जो हमारे कक्ष है, उत्पादन कक्ष है, वहाँ पे हम रैक्स के ऊपर रख देते हैं। और जब हम रैक्स के ऊपर रख देते हैं तो कमरे का तापमान जो है स्टार्टिंग में हम 25 डिग्री सेंटीग्रेड के करीब रखते हैं ताकि जो है इस तापमान पे हमारा जो कवक है कवक है पूरा हमारी खाद में पूरी अच्छी तरह फैल जाए। और जब हमारा बीज पूरा इसमें फैल जाता है खाद में, उसके बाद अगला कार्यक्रम अगला जो काम होता है वो होता है इसमें केसिंग करना है। तो फिर जो है हम इसमें तीन से पाँच सेंटीमीटर मोटी परत जो है केसिंग की, केसिंग मिट्टी की चढ़ाते हैं और केसिंग करने के बाद जो है रोज़ जो है हम इसमें हल्की हल्की पानी की स्प्रे भी करते रहते हैं। और जब केसिंग सॉइल में भी हमारा कवक अच्छी तरह फैल जाए तो क्या होता है कि जो हमारी जो मिट्टी है हल्की हल्की सफ़ेद रंग की हो जाती है। उस स्टेज पे हमने समझ हमें समझना चाहिए कि मशरूम निकलने वाले मशरूम जो है निकलने के लिए तैयार हैं। फिर इस स्टेज पे जो है हम कमरे का तापमान है चौदह से अठारह डिग्री सेंटीग्रेड के करीब ले आते हैं और कमरे में जो है ताज़ी हवा का आगमन करवाते हैं। तो और फिर क्या होता है कि हमारा जो है कम इसमें बैग्स में मशरूम निकलना स्टार्ट हो जाते हैं।
तो डॉक्टर साहब जैसा आपने बताया कि अब बीजारोपण की प्रक्रिया तक हमारे खाद बनाने की जो प्रक्रिया है वो पहुँच चुकी है।
जी जी जी।
तो अब उत्पादन कक्ष के अंदर हमारे जो मशरूम उत्पादक है उत्पादक है वो किन किन बातों का ध्यान रखें और इसके आगे की प्रक्रिया क्या है ताकि वो रोगमुक्त और गुणवत्ता युक्त मशरूम खाद उन्हें मिल सके।
देखिए, उत्पादन कक्ष के अंदर जब हम अपने बीजित बैगों को रख दे रख देते हैं तो उसमें बिजाई करने के लगभग पैंतीस दिन पैंतीस दिन के बाद इसमें मशरूम आना स्टार्ट होते हैं। तो पैंतीस दिन के बाद जो है हमारी क्रॉप आना स्टार्ट होती है। तो पहले तो इसमें पीनिंग स्टेज आती है। पीनिंग में क्या होता है, हमारे छोटे छोटे मशरूम निकलना शुरू हो जाएंगे। कुछ दिन में जो है वो परिपक्व रूप अपना धारण कर लेंगे और तोड़ने के लायक तैयार हो जाते हैं। और जब हम इसका तोड़ान करते हैं तो हम इसको घुमा के, मशरूम को हल्का सा घुमा के फिर हम इसका तोड़ान करते हैं। तुड़ान करने के बाद भी रोज़ जो है हम इसकी बैग्स की रिपेयरिंग भी करते हैं। रिपेयरिंग में क्या होता है कि हम जो सड़ा गला पोर्शन जो रह जाता है हमारी बैग्स में, उसको हम चाकू से या हाथ से निकाल लेते हैं और उस भाग में हम दोबारा से केसिंग मिट्टी डाल लेते हैं। तो ये काम हमारे को प्रतिदिन करना पड़ता है। इसके अलावा हमारे को तापमान और नमी इसका बहुत ख्याल रखना पड़ता है, क्योंकि ये एक इंडोर क्रॉप है तो इसमें हमारे को तापमान और नमी का बहुत ख्याल रखना पड़ता है। तो उत्पादन के टाइम जो है मशरूम के कक्ष में हमारे को चौदह से अठारह डिग्री सेल्सियस तापमान बनाए रखना पड़ता है और इसके अलावा जो है हमारे को 80 से पचासी प्रतिशत नमी इसमें कमरे में बरकरार रखनी पड़ती है। तो नमी के लिए जो है हम इसके फर्श को है गीला रखते हैं या दीवारों पे भी हम इसमें कई बार पानी की स्प्रे कर देते हैं। इसके अलावा कई बार जो है हम रेत भी बिछा देते हैं कमरों में ताकि इसमें काफ़ी देर तक जो है पानी टिका रहे। तो इन दो चीज़ों का हमारे को खास ख्याल रखना पड़ता है। इसके अलावा डेली हम हमें जो है अपने जो मशरूम के थैले होते हैं उनको बीमारियों और कीड़े मकोड़ों के लिए चेक करना पड़ता है। अगर आपको लगे कि किसी बैग में कोई नीला, पीला या किसी रंग का कोई धब्बा अगर आपको नज़र आए तो आपको ऐसे बैगों को या आपको उनको अलग ही रख देना चाहिए। बेहतर रहता है कि अगर एक दो बैग में है तो आप उन दो बैग को वहाँ के वहाँ से उठा के बाहर फेंक दें। अगर आपको लगता है कि काफ़ी बैग्स में आपका अटैक है या हल्का हल्का अटैक है तो फिर आपको समय समय पर जो है उसमें फफूंदी नाशक या कीटनाशक जिस चीज़ की आवश्यकता होती है उसका स्प्रे करना पड़ता है।
डॉक्टर साहब, हमारे जो कृषक, नवोदित कृषक है और छोटे स्तर पर जो मशरूम का उत्पादन कर रहे हैं, अगर वो बटन मशरूम की खेती करना चाहे तो खुम्ब खाद के लिए उनके पास क्या विकल्प रहता है, और अगर वो घर पर ही अपने घर पर खाद बनाना चाहे तो कौन सी विधि को अपनाकर वो कम लागत पर और अधिक पैदावार युक्त खाद बना सकते हैं?
पहली बार इसको स्टार्ट कर रहा है तो उसके पास दो ही ए, एक ही विकल्प है फिर, या तो बनी बनाई खाद खरीद ले या लघु विधि या जो लंबी विधि है उससे अपनी खाद तैयार कर ले। तो अगर वो लंबी विधि से खाद खाद तैयार करना चाहिएगा चाहता है तो इसकी जो सामग्री है थोड़ी अलग होती है छोटी विधि से। इसमें मेन तो है आपका गेहूँ का भूसा है, तीन सौ किलो जैसा गेहूँ का भूसा लेते हैं, फिर इसमें कैन डलती है, सिंगल सुपर फॉस्फेट डलती है, म्यूरेट ऑफ पोटाश डलती है, आपके न्यूवान डलता है या इंडोफिल एम पैंतालीस या जो भी एक, एक दो फंजीसाइड होते हैं वो डलते हैं। तो ये पाँच छः चीज़ों की सामग्री से जो है आपकी लघु विधि की खाद तैयार हो जाती है। इसकी बनाने की विधि वैसी है जैसे कि आपकी जो आप छोटी विधि बताई थी, लंबी विधि खाद भी आपको वैसे ही बनाते हैं। इसमें फ़र्क ये है कि जो जिप्सम है आपका वो हम तीसरी पलटाई में डालते हैं और इसके अलावा जो है इसमें जो पलटाइयाँ हैं वो भी ज़्यादा दी जाती हैं। जैसे जैसे मैंने बताया था आपको कि लघु विधि में हम चार पलटाइयाँ देते हैं, लेकिन जो हमारी जो लंबी विधि होती है खाद बनाने की, इसे हम टोटल जो है आठ पलटाई देते हैं खाद की। लेकिन खाद बनाना जो है एक बहुत ही नॉलेज वाला काम है, तो इसमें एक जो है आपको प्रशिक्षण की बहुत आवश्यकता रहती है। खुम्ब व्यवसाय एक ऐसा व्यवसाय है जिसमें प्रशिक्षण की आपको बहुत व्यवसाय रहती है, चाहे इसका कोई चरण हो, जैसे खाद बनाना हो, केसिंग तैयार करनी हो, बीज तैयार करना हो, कैसे आपने इसमें क्रॉप लगानी है, तो एक बहुत ही प्रशिक्षण की इसमें बहुत आवश्यकता पड़ती है। तो प्रशिक्षण के लिए आप कहीं भी संपर्क कर सकते हैं। सबसे पहले तो हमारे हिमाचल सरकार का उद्यान विभाग है, वो समय समय पर जो है खुम्ब उत्पादन उत्पादन की ट्रेनिंग जगह जगह देता रहता है। और चंबा हाट जो हमारा यहाँ उद्यान विभाग का सेंटर है, वहाँ तो समय समय पर इसके जो है शिविर आयोजित होते रहते हैं। इसके अलावा हमारे देश का जो बहुत बड़ा यहाँ मशहूर खुम्ब निदेशालय है चंबा हाट में, वहाँ भी समय समय पर इस खुम्ब उत्पादन की और इसका बीज बनाने की ट्रेनिंग दी जाती हैं।
डॉक्टर धर्मेश गुप्ता, आप हमारे आज के कार्यक्रम में शामिल हुए और आपने हमारे किसान और बागवानों को बटन मशरूम के लिए खुम्ब तैयार करने की विधि के बारे में विस्तृत जानकारी दी। इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
कृषक मित्रों, आज के कार्यक्रम में हमने आपको बटन मशरूम के लिए खुम्ब खाद को तैयार करने की विधियों के बारे में विस्तृत जानकारी दी और इस जानकारी के बाद आप अपने घर पर स्वयं भी खुम्ब खाद को बना सकते हैं। और लेकिन इतना ध्यान ज़रूर रखें कि खाद को बनाने से पहले आप एक प्रमाणित संस्थान से प्रशिक्षण अवश्य लें, ताकि आप जब इसमें खाद बनाने की प्रक्रिया को अपनाते हुए आगे बढ़े तो आपको कम से कम नुकसान हो और व्यावसायिक स्तर पर आप अधिक से अधिक आप लाभ कमा सकें। उम्मीद करते हैं कि आज के कार्यक्रम के आपको ज़रूर लाभ हुआ होगा। इसी के साथ अनुमति दीजिए, आज के कार्यक्रम को यहीं पर संपन्न करते हैं। आप सभी को नमस्कार।